गुड इवनिंग स्टूडेंट, आज आप लोगों को Isotopes एवं आइसोबार के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराएँगे जो सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आप लोग किसी का भी आंसर जानते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। इसका थ्योरी पोर्शन आगे कंप्लीट करा चुकी हैं, जिसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, दो परमाणु के समस्थानिक को कहते हैं। तो देखिए समस्थानिक क्या होते हैं, जिनके परमाणु क्रमांक समान एवं परमाणु संख्या डिफरेंट हो। तो देखिए एग्जाम्पल से समझिए, जैसे सिक्स सी बारह, सिक्स सी तेरह। तो देखिए जो सिक्स है वो एटॉमिक नंबर को शो करता है और जो देखिए ट्वेल्व है इसके क्या है, ये एटॉमिक मास को शो करता है। तो आप लोग देख सकते हो दोनों में एटॉमिक नंबर सेम है एवं एटॉमिक मास कैसी है, डिफरेंट है। तो उनको क्या कहते हैं, Isotopes कहते हैं। इसलिए इसका बी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तत्व के समस्थानिक के बीच अंतर किसकी भिन्न संख्या के कारण होता है। और देखिए एग्जाम्पल से ग्यारह एन ए तेईस, इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ग्यारह हैं। प्रोटॉन कितने हैं, ग्यारह हैं। जितने इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन। न्यूट्रॉन कितने हैं, न्यूट्रॉन को कैसे निकालते हैं, तेईस में से ग्यारह को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है यानी बारह। तो आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रॉन की संख्या समान, प्रोटॉन की संख्या समान, केवल न्यूट्रॉन की संख्या में चेंजमेंट होता है यानी वो डिफरेंट होती है, इसलिए इसका न्यूट्रॉन ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी परमाणु के नाभिक का Isotopes वह नाभिक है जिसमें अभी आप लोगों को बताया था, जैसे ग्यारह यानी तेईस अभी बता चुकी हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन। तो देखिए इलेक्ट्रॉन की संख्या ग्यारह थी, प्रोटॉन की संख्या ग्यारह, न्यूट्रॉन की संख्या बारह थी। तो आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या समान, केवल न्यूट्रॉन की संख्या में चेंजमेंट होता है, तो इसलिए इसका बी ऑप्शन हो जाता है सही। प्रोटॉन की संख्या वही होती है, केवल न्यूट्रॉन की संख्या में चेंजमेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तत्व के समस्थानिक किन गुणों के कारण भिन्न होते हैं। तो देखिए अभी आप लोगों को बताया था न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन की संख्या के कारण जो Isotopes होते हैं उनकी जो प्रॉपर्टी कैसी होती है, डिफरेंट होती है, इसलिए इसका ए ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछते हैं, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं। तो देखिए हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two और वन एच थ्री। इसका नाम होता है प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ये होता है ट्राइटियम। तो इसलिए इसका थ्री ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? अभी बताया था प्रोटियम होता है, ड्यूटेरियम होता है और ट्रिटियम होता है, केवल ट्रेंसियम नहीं होता है, इसलिए इसका डी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन की रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं। तो देखिए जो हाइड्रोजन का रेडियो सक्रिय समस्थानिक होता है उसे कहते हैं ट्राइटियम, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एट ओ सोलह, एट ओ सत्रह, एट ओ अठारह को क्या कहते हैं? तो देखिए यहाँ पर परमाणु क्रमांक या एटॉमिक नंबर समान है, यहाँ पर भी एट है, और जो द्रव्यमान संख्या यानी एटॉमिक मास है वो कैसा है, डिफरेंट है, तो उसको क्या कहते हैं, समस्थानिक कहते हैं, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है Isotopes, इसलिए इसका ए ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह सी एल पैंतीस, सत्रह सी एल सैंतीस, तो देखिए यहाँ पर एटॉमिक नंबर समान है और एटॉमिक मास डिफरेंट है, इसलिए इसका बी ऑप्शन हो जाता है सही, समस्थानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके होते हैं? तो देखिए जो पोलोनियम होता है, पोलोनियम इसके समस्थानिक होते हैं सत्ताईस, इंपॉर्टेंट है, इसके जो समस्थानिक होते हैं वो बहुत अधिक संख्या में होती हैं। देखिए क्वेश्चन भी आ गया, पोलोनियम में समस्थानिक की संख्या होती है, तो देखिए पोलोनियम के कम से कम सत्ताईस समस्थानिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चट्टानों की आयु ज्ञात करने में किस रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का यूज किया जाता है? तो देखिए यूरेनियम में जो रॉक होती हैं उनकी एज को ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में यूरेनियम का यूज किया जाता है और यूरेनियम का यूज किया जाता है, इसलिए इसका ए ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिसंचरण तंत्र में ब्लड की क्लॉटिंग की पोजीशन ज्ञात करने के लिए किस समस्थानिक का यूज किया जाता है? तो देखिए सोडियम 24 का किया जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोडियम एक प्रकार से मेटल होती है जिससे आप लोग धातु सॉरी चाकू से काट सकते हो, ये बहुत ही सॉफ्ट धातु होती है, इसको केरोसिन में डाल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोबाल्ट साठ का यूज प्रयोग आमतौर पर विकिरण चिकित्सा एवं कैंसर के ट्रीटमेंट में किया जाता है, क्योंकि ये क्या उत्सर्जित करता है, ये गामा रे को उत्सर्जित करता है। जो गामा रे होती है इनकी जो मतलब भेदन क्षमता होती है वो बहुत ज़्यादा अधिक होती है, इसलिए इसका सी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त कैंसर को कंट्रोल करने के लिए किस रेडियो Isotopes का यूज़ किया जाता है? तो देखिए कोबाल्ट साठ का यूज़ किया जाता है किसको, ब्लड कैंसर को कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए सूचियां दी गई हैं इस तरीके से, सूचियां दी गई हैं। तो देखिए सबसे पहला यहाँ पर दिख नहीं रहा है आर्सेनिक, ये देखिए आर्सेनिक, आर्सेनिक का यूज़ कहाँ किया जाता है, ट्यूमर को पहचानने में किया जाता है। तो आप लोग देख सकते हो ए का तीसरा सही है, ए का तीसरा, देखिए सी में है सिर्फ ए का तीसरा। और देखिए नेक्स्ट है कोबाल्ट। कोबाल्ट का यूज़ कहाँ किया जाता है? अभी बताया था आप लोगों को, कैंसर के ट्रीटमेंट में कोबाल्ट का यूज़ किया जाता है। तो क्या हो गया, बी का फोर, तो बी का फोर आप लोग देख सकते हो इस तरीके से। और नेक्स्ट है देखिए आयोडीन। आयोडीन क्या होती है? थायराइड ग्रंथि की एक्टिविटी को ये मतलब एक प्रकार से इसकी सक्रियता को बढ़ा देता है जो आयोडीन होता है। आयोडीन 131 पे होता है आयोडीन। तो देखिए जो आयोडीन है वो क्या करता है, थायराइड ग्लैंड की सक्रियता को एक्टिवेट कर देता है, इसलिए इसका सी का क्या हो गया, पहला हो गया। ये देखिए, और डी की देखिए लास्ट है जो कि लास्ट क्या है, सोडियम। सोडियम का यूज़ किया जाता है रक्त व्यतिक्रम में, यानी ब्लड की क्लॉटिंग में। तो देखिए सोडियम, इसलिए इसका सी ऑप्शन हो जाता है सही। देख सकते हो आप लोग, मिला सकते हो, ये देखिए सी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे नाभिक जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान और प्रोटॉनों की संख्या डिफरेंट होती है उनको क्या कहते हैं? उनको सम न्यूट्रॉनिक कहते हैं। इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें न्यूट्रॉन की संख्या है वो कैसी होती है, सेम होती है, केवल प्रोटॉन की संख्या में क्या होता है, चेंजमेंट होता है। क्या होता है, चेंजमेंट होता है। और आगे क्या था, अभी आप लोगों को बताया था समस्थानिक, जिसमें प्रोटॉन की संख्या समान केवल न्यूट्रॉन की संख्या में चेंजमेंट होता है, उनको समस्थानिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइसोटोन क्या होते हैं? तो देखिए आइसोटोन क्या होते हैं, जिसमें जो न्यूट्रॉन की संख्या होती है वो कैसी होती है, सेम होती है, जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या समान हो, आइसो का मतलब ही होता है सेम। तो देखिए इसमें न्यूट्रॉन की संख्या होती है वो कैसी होती है, समान होती है, इसलिए इसका बी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम न्यूट्रॉनिक होते हैं। अभी आप लोगों को बताया था सम न्यूट्रॉनिक क्या होते हैं, जिसमें जो नाइट सॉरी न्यूट्रॉन होते हैं वो समान होते हैं और जो प्रोटॉन होते हैं वो कैसे होते हैं, डिफरेंट होते हैं। तो देखिए इसका कौन सा ऑप्शन हो जाता है सही, ये परमाणु क्रमांक और परमाणु भार दोनों भिन्न होते हैं, केवल जो परंतु न्यूट्रॉन की संख्या कैसी होती है, समान होती है। अभी बताया था न्यू, सम न्यूट्रॉनिक किसे कहते हैं, जिसमें जो मतलब न्यूट्रॉन है वो कैसी हो, समान हो, और जो प्रोटॉन हो वो कैसी हो, भिन्न भिन्न हो, उनको कहते हैं सम न्यूट्रॉनिक, इसलिए इसका डी ऑप्शन हो जाता है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, छत्तीस क्रिप्टन छियासी और सैंतीस क्रिप्टन सतासी। तो देखिए ये क्या है, ये एक प्रकार से सम न्यूट्रॉनिक है। क्या है ये, सम न्यूट्रॉनिक, इसलिए इसका सी ऑप्शन हो जाता है सही, क्योंकि इसमें जो न्यूट्रॉन की संख्या है वो समान है। देख सकते हो न्यूट्रॉन की संख्या कैसी है, समान है, और जो मतलब प्रोटॉन है वो कैसी है, डिफरेंट है, यानी भिन्न भिन्न है, इसलिए उसे क्या कहते हैं, सम न्यूट्रॉनिक कहती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I hope आप लोगों को आज के क्वेश्चन अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कल आप लोगों को इसका पार्ट सेकंड अपलोड करेंगे। Thanks for watching this video. Bye bye.